नमस्ते, राम राम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। कैसे दोस्तों, मैं आपका अपना अमित पंघाल, आपके panghal fitness पे। <clears throat> तो दोस्तों थंबनेल आपने देख लिया, वीडियो है हमारी gaining diet पे, क्योंकि जिनको भी डाउट रहता है कि गेन कैसे करें, जितनी मेरी माताएं बहनें, जो मेरे भाई दोस्त जो भी पतले हैं, जो चाहते हैं अच्छा वेट गेन करें, तो डाइट उनके लिए है। इस डाइट को फॉलो करें, वीडियो को पूरा देखें। आप सबके सपोर्ट की जरूरत है panghal fitness, panghal vlogs, doctor Shruti Singh को। और हमारा नया चैनल भी आ चुका है अमित पंघाल, वो देखा होगा आपने, नहीं देखा तो उसे जाके सब्सक्राइब कर लो और लाइक जरूर करना है वीडियो को, कमेंट जरूर करना है। सारी वीडियोस आप सबके लिए हैं, तो आपका मन करे आप वीडियो को देखो, आपका मन करे आप वीडियो को मत देखो, लेकिन वीडियो को शेयर करो क्योंकि दूसरों की हेल्प हो जाएगी। आप दूसरों की मदद करोगे तो परमात्मा आपकी मदद करेगा, सुना ही होगा ये तो। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को, नो बकवास, सीधी बात, क्योंकि हम panghal fitness देख रहे हैं। तो बात कर रहे हैं सुबह सुबह उठेंगे, सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपनी बॉडी को डिटॉक्स करना है। डिटॉक्स कैसे करना है, एक गिलास लेना पानी, उसमें एक चम्मच शहद, आधा नींबू, आधा मतलब कि काट के आधी फाक नींबू की निचोड़नी है, और उसमें थोड़ा सा एलोवेरा डालना है। एलोवेरा जो आता है एक ढक्कन, बाबा रामदेव वाली कंपनी का है, किसी का भी जो आपको मन करे, बहुत सारी कंपनी है, वो डाल लेना। उसके बाद उसे फेंटना है और पी जाना है। उससे होगा क्या, उससे आपका डाइजेशन अच्छा होगा, पाचन शक्ति अच्छी होगी और आप अच्छी तरह फ्रेश हो पाएंगे। उसके बाद अपना बढ़िया फ्रेश होना है। अब सुबह से स्टार्ट करते हैं, सुबह से लेके रात तक की डाइट बताता हूं जो आपको फॉलो करनी है। और ये वीडियो मैं ध्यान रख के कर रहा हूं कि हर कोई फॉलो कर पाए, इतनी डाइट बताऊंगा, क्योंकि देखो वेट गेन भी करना है, वो वाली बात है, जिंदा रहना है तो एक रोटी खा लो, एक सब्जी खा लो, जिंदा है। लेकिन ऐसा नहीं है, थोड़ा सा वेट बढ़ाना, थोड़ी डाइट बढ़ानी होगी, कैलोरीज बढ़ानी होगी। तो अब सुबह सुबह लेने हैं आपको चार खजूर, ठीक है। खजूर क्यों? क्योंकि एंटी एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। चार आपको लेने हैं वॉलनट्स, आपके अखरोट जिन्हें बोलते हैं, और अखरोट का मतलब वो नहीं कहीं गलत समझ जाओ। चार अपने वॉलनट्स, क्योंकि उसमें ओमेगा थ्री का सोर्स है, आपके जॉइंट्स के लिए अच्छे होते हैं। और एक गिलास दूध, एक केला। अब उसको आप मिक्सी में मिक्स भी कर सकते हो या अपना वैसे भी हो गया आपका पहला मील जो आपको लेना है शेक बना के। दूसरा, अपना ब्रेकफास्ट में आपको लेने हैं चार उबले अंडे। ये जो पहले वेज है उनके लिए बता देता हूँ, जो नहीं है उनके लिए बता देता हूँ, फिर वेज वाला को बता दूंगा। चार उबले अंडे लेने हैं, ओट्स लेना है, दूध, ओट्स को अपना उबाल के खाना है, उसके साथ अंडे, दो ब्राउन ब्रेड, अपना पीनट बटर है तो पीनट बटर का यूज कर सकते हैं। और जो मेरे भाई अंडे नहीं खाते हैं, जो वेज हैं, वो अंकुरित चने ले सकते हैं, ठीक है, स्प्राउट्स ले सकते हैं, और वो ले सकते हैं सोयाबीन। सोयाबीन के जो चंक्स आते हैं ना, उन्हें रात को भिगो के सुबह खा सकते हैं। तो ये हो गया। और पनीर ब्रेकफास्ट में ना खाएं क्योंकि स्लो डाइजेस्टिव होता है पनीर, ठीक है ना, पनीर को ब्रेकफास्ट में नहीं लेना है। तो ये हो गया आपका मील टू। मील वन ही हुआ वैसे तो, शेक था। अब तीसरे की बात करते हैं, आपके मेन बात करते हैं आपके लंच की। और लंच से पहले एक बता दूं, क्योंकि ऑफिस में या आपके स्कूल में, कॉलेज में, या जहां भी आप काम करती हैं करते हैं, वहां पे आपको अगर तो ऐसा लगता है कि भूख लग रही है, तो आप उसमें क्या खा सकते हैं ये भी बता देता हूं। तो उसमें आप खा सकते हैं अपने चने, भीगे हुए चने जो होते हैं, काले उबले हुए चने, ठीक है ना, ये आप खा सकते हैं। रोस्टेड चने खा सकते हैं जो घोड़ा खाता है पावर के लिए, रोस्टेड मूंगफली खा सकते हैं, आपके पीनट्स होते हैं रोस्टेड, ये आप खा सकते हैं जब आपको भूख लगेगी। अब बात करते हैं लंच की। लंच में क्या खाना है?
लंच में लेना है आपको, जो पहले नॉन वेज है उनका बता देता हूँ, फिर वेज का बता दूंगा। जो नॉन वेज है उनको लेना है डेढ़ सौ ग्राम अपना रोस्टेड चिकन या ग्रेवी वाला चिकन, उसके साथ आपको राइस लेने हैं, अपना दो सौ से ढाई सौ ग्राम राइस ले लेना, और उसके साथ लेनी है आपको कर्ड, आपकी दही, और उसके साथ ग्रीन सैलेड। ये हो गया जो मेरे भाई नॉन वेज है या जो मेरी माता बहनें नॉन वेज खाती हैं। अब बात करते हैं जो वेज है। वेज के लिए है आपका राइस, उसमें आपका आ, दाल वाली सब्जी हो गई, छोले हो गए, चने हो गए, जिनमें प्रोटीन वाली सब्जी है वो, उसके साथ थोड़ी सी कर्ड और आपका सैलेड। अब ये कितनी कितनी क्वांटिटी में लेना है, मेरा अंदाजा तो यही है डेढ़ सौ ग्राम आपके राइस काफी रहेंगे, और सब्जी अपने हिसाब से आप ले सकते हो, क्योंकि हर किसी की खाने की अपनी अपनी कैपेसिटी होती है, ठीक है। अब बात करते हैं <clears throat> gym जाने से पहले। अगर आप gym जाते हो या वर्कआउट करते हो, जो भी करते हो शाम को, तो gym जाने से पहले क्या खाना है? Gym जाने से पहले आपको दो ब्राउन ब्रेड, एक उस पर बनाना उसके साथ, और पीनट बटर, जो उसी कंपनी का आप यूज करते हो उसका पीनट बटर आप यूज कर सकते हो। मैं तो यूज करता हूँ मैक्स अंडर वेलनेस, आपको सबको पता ही है, जो पिछले चार साल हो गए मेरे को। तो ये हो गया आपका gym जाने से पहले। या उबले आलू ले सकते हो, उबाल आलू उबाल के थोड़ी सी दही के साथ वो खा के आप gym जा सकते हो gym से चालीस मिनट पहले। तो दोस्तों अब बात करते हैं पोस्ट वर्कआउट, आपके gym से आने के बाद, मतलब आप gym कराएं अपने घर आ गए हैं, उसके बाद आपको क्या खाना है रिकवरी के लिए। रिकवरी के लिए लेने आपको ढाई सौ ग्राम राइस और अपना शेकर में एक गिलास पानी और उसमें एक स्कूप आपका प्रोटीन, या अपना प्लेट में चावल डाले, चावल में एक, आधा एक गिलास पानी और उसमें एक स्कूप प्रोटीन, उसे फेंट के वो खा लिया। या दूसरा ऑप्शन है आपका, आपने दलिया दलिया बनाया, ओट्स बनाया, जो भी आपको ईजी होगा घर में जो अवेलेबल होगा, उसमें ठंडा करने के बाद एक स्कूप डाला प्रोटीन, उसे फेंटा और वो खा लिया। ये हो गया आपका पोस्ट वर्कआउट आपकी रिकवरी के लिए। अब बात करते हैं हम शाम को। शाम को मतलब ये शाम हो गया, आपका डिनर टाइम की बात करते हैं। डिनर में क्या खाना है? डिनर में खाना है आपको चपाती खा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, आप ओट्स खा सकते हो, आप दलिया खा सकते हो। उसके साथ जो पहले नॉन वेज है उनका बता देता हूँ, फिर बताऊंगा वेज का। उसके साथ आपको लेना है डेढ़ सौ ग्राम चिकन ले सकते हो जो नॉन वेज है, और जो मेरे भाई वेज है वो ले सकते हैं पनीर, सौ से डेढ़ सौ ग्राम, दो सौ ग्राम जैसी उनकी कैपेसिटी है उस हिसाब से पनीर ले सकते हैं। उसके साथ एक चपाती ले सकते हैं। और अगर आपको ज़्यादा भूख लगती है तो आप घर में जो सब्जी बनी है आप वो खा सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं होती है। एक बाउल दाल, राजमा, छोले, चने, जो भी आपके घर में बनता है आप खाएं। ये नहीं है कि मेरे को बिल्कुल ये खाना है, ऐसे कसम नहीं खाई जाएगी, क्योंकि video एक अलग चीज़ है और रियलिटी एक अलग चीज़ है। रील और रियल दोनों में डिफरेंस आ जाता है। अब मेन जो सबसे ज़बरदस्त चीज़ है, रात को सोने से पहले एक गिलास लेना है दूध, उसमें डालना है थोड़ा सा अश्वगंधा, आपकी रिकवरी के लिए, आपकी स्ट्रेस फ्री, बहुत सारे मतलब फायदे ही फायदे हैं अश्वगंधा के। वो आपको पीने के बाद आपको सो जाना है। और सोने से पहले सब्सक्राइब करना है panghal fitness को, नहीं किया है तो, और अगर कर रखा है तो इस video को शेयर करना है सोने से पहले। ये video करने के बाद अपना शेयर कर देना दोस्तों पे, अपने रिश्तेदारों पे, अपनी गर्लफ्रेंड, अपने जो होने वाला साला है उसके पास भेज देना, ठीक है। तो ऐसे ही प्यार करते रहें, माता पिता से प्यार करें, देश से प्यार करें, सेहत का ध्यान रखें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, video को शेयर कर दें, हर जगह फैला दें, क्योंकि video से गारंटेड रिजल्ट आएगा, आपका वेट गेन होगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में। जय हिंद, जय भारत।